चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन हलो गुद बॉर्निंग एंड विल्कम तो अल अफ यू दोस्तों आप सब लोगों का स्वागत है आज के एपिसोड में जिसका नाम है तैयारी अगले सब्ता की आप सब लोग देखते हैं इसको हर संड़े को और हम लोगों का भी बड़ा मोटिवेशन रहता है कि कब संड़े आएगा और कब आपके सामने आप लोगों से मिलने का मौका मिलेगा तो सबसे पहले थैंक यू बोलना चाहूंगा आप सब लोगों को आप लोग जो कमेंट्स कर रहे हैं जो आप लोग इस सीरीज को लाइक कर रहे हैं इस पूरे एपिसोड को आप लोग इतने ध्यान से देखते हैं और पूरे वीक के लिए ये एपिसोड आपको अंडाउटिडली बहुत हल्प करता है तो थैंक यू सो मच और इससे पहले कि मैं ये एपिसोड तैयारी अगले सब्ता की डाटा एंड इवेंट अनालेसिज 29 इस तारिक से लेगे 30 अगस्त के हम जो वीक होगा नेक्स पीक जो आने वाला है उसके अंदर क्या क्या मार्केट में हो सकता है उसके ऊपर बात करेंगे आखिसमें कुछ फैक्टर होते हैं जो हमारे पिछले वीक के जुड़े हुए आज जो आ गे आने को जो लोग beginners हैं, जो लोग starters हैं और market में trade कर रहे हैं, तो at least उनको कुछ help मिले, क्योंकि मुझे पता है कि जब मैंने भी stock market start किया था, तो शायद मैं भी बहुत सारी news, बहुत सारे data, बहुत सारे events को नहीं पढ़ता था, और शायद ये मुझे लगा कि इस तरह की series लोगों को help करेगी, कि एक consolidate करके हम आपको पूरे हफ़ते में क्या क्या हुआ, और आगे क्या क्या बड़े events हैं, उनको हम आपको एक consolidation दे रहते हैं, 15 मिनट के अंदर, कि जिसके अंदर पूरे week में आपको एक gist मिल जाती है, कि आप लोगों को मैं बात करता हूँ कि हम topic of the day लेते हैं, तो topic of the day में आज मैंने बहुत खास topic लिया है, और ये topic मैं इसलिए चुमता हूँ, जो मेरे को comments आते हैं, जो आप लोग बात करते हो, मैं उसको topic of the day में लेके आने की कोशिश करता हूँ, ताकि अगर कोई अच्छा topic है और एक important topic है, तो वो हम सब के साथ discuss करें, तो आज का जो topic of the day है, वो है stock market as a career, क्या हम stock market को में एक career बना सकते हैं, क्या एक stock market ऐसा profession है, कि हमको इसमें career बनाना चाहिए, professionally हमको stock market में क्या आना चाहिए, तो इस market में, stock market में, क्या, मैं ये देख रहा हूँ, इतना youth, हमारे पास आ रहा है, इतनी calls हमारे पास आती है, और ये सारा का सारा जो youth है, ये 21, बलकि मैं तो कहूँगा 18 साल, 17 साल, 17 साल से लेके 26 साल, 27 साल, 28 साल, ये जो range के लोग हैं, के जो बचे हैं, वो बहुत fascinate हो रहें stock market से, और वो चाह रहे हैं, कि वो किसी न किसी तरह stock market में अपना करियर बनाएं, तो दोस्तों, मैं थोड़ा सा आप लोगों को यहां पर बताना चाहूँगा कि किस तरह से आप इस करियर को परशू कर सकते हैं, और क्या ये करियर वाके में बहुत अच्छा है, क्या या बाहर से ही देखने में अच्छा लगता है, या अंदर से ही क दोक्टर, हर आदमी इंजिनियर, हर आदमी चार्टर अकाउंटेंट, हर आदमी कंपनी सेग्रेटरी, इस MBA, हर आदमी ये बड़ी-बड़े प्रोफेशनल नहीं बन पाता, और ऐसा नहीं है कि अगर मैं CA या CS, या मैं इंजिनियर या डॉक्टर नहीं बन पाया, तो क्या म किआप चैफेशनल नहीं है, क्या मेरे पास कोई प्रिफेशनल नहीं है। नहीं दोस्तों फिल्कुल नहीं है ऐसा, यह हमारी बहुत गलत फहमी हैं, टोक्टर करें हो लोग और ग्रादध्र करें वो लोग स्टॉक मार्केट में हो आ रहे हैं- पृत्स मैं यहां पर आपको थोड़ा सा आप लोगों का फोकस डालना चाहूंगा पहले हमारे यह केवल वाइट कॉलर जॉब्स चलती थी और या फिर एकदम पियन और ड्राइवर्ज इस तरह की जॉब्स चलती थी कि बहुत लो केटरी या वाइट कॉलर अब आप लोगों ने कर रहा है जैसे जैसे आपने देखा होगा हर तरफ डिजिटलाइजेशन हो गया है और उसके अंदर पहुत सारी नहीं किसम की जॉब्स आ गई है मैंने आज कल एक निया वर्ड सुनाएं ब्लू कॉलर जॉब्स ब्लू कॉलर जॉब्स के अंदर नर्सेज, ड्राइवर्स, डिलिवरी बॉइज, जो के एफ सी और बड़े बड़े जो फूट जॉइंट्स हैं वहां पर स्विगी यहां पर लोग डिलिवर करने के लिए जो लोग जाते हैं वो बेसिकली उन लोगों को एक मिनी बिजनस बॉडल दिया गया और इनको एक ब्लू कॉलर जॉब बोला ग उसमें काम करता है वो 10-12,000 रुपे, 15,000 रुपे सैलरी कमाता था लेकिन वोई ड्राइवर जो हमारे घरों में या ओफिसों में काम करते थे वो 15,000 लेते थे लेकिन उबर और ओला वाले जो ड्राइवर्स हैं वो 35-40,000 पचास रुपे महीना कमा रहे हैं तो बेसिकली आज आपके जूब में नहीं जाना चाहता क्योंकि शायद वो थोड़ा सा लो प्रॉफाइल हो जाता है तो अगर आपको वाइड कॉलर जॉब में जाना है और आपको एक अच्छे स्टेटस को लेना है तो मेरे हिसाब से स्टॉक मार्केट पी बेस्ट है स्टॉक मार्केट में आओ अपना करियर आप बना सकते हो यह एक स्किल्ड जॉब है यह एक स्किल्ड वो है कि आप यहां को सीख देखो मैं एक्जामपल आपको दे सकता हूं कि एक कार्पेंटर जो शायद पहले नहीं कमाता था वो आज की डेट में सबसे ज़्यादा और अच्छा कमाता है क्यो इन लोगों को इतनी बना यह बेसे के लिए हम स्किल्ड की बात कर दें तो हमको स्किल्ड होना है और गौर्वर्मेंट भी बहुत कोशिश कर रही है कि हमारे यूथ को स्किल्ड जो जॉब्स हैं उनकी तरफ जाना चाहिए तो दोस्तों आप लोग ग्राजुएशन करो ट्र खेंट के कुर्सित करते हैं हमारे जो भी इफॉट है वह मेरे से बात करता है बाप मघे स्क्वार्केशं के लिए साथ को की बठाने का मतलब यह है कि आपि 12 से ही अपनी तैयारी कर सकते हैं आप साथ में कुछ भी अटुएटो स canon करें साथ में لेकिन कोई प्रॉब्लम नही यह आपको लेना चाहिए आप इस करियर के अंदर बहुत उचाईयों को पा सकते हो अगर आप एक अच्छा मेहनत कर सकते हो थोड़ी सी आइनलेटिक पावर आप में है तो आप अच्छी आइनलिस्ट बन सकते हो आपने देखा होगा एक जोच्छी के पास आप जाते हो वह आ मार्केट को अनलाईज कर रहा है फ्यूचर अनलाईज कर रहा है आपके जो फैनेंशल गोल्स हैं उनको फ्यूचरिस्टिक बना रहा है उनको पूरा कर रहा है तो बेसिकली स्टॉक मार्केट मेरे हिसाब से एक परफेक्ट करियर है और आप लोगों को जो लोग भी इसमें इंट्रस्टेड हैं उनको stock market के career को जरूर लेना चाहिए तो दोस्तों बहुत कम बच्चे हैं जो लोग stock market में अपने career को बनाने के लिए सोचते हैं क्योंकि यह terms उनको पता ही नहीं है और यह एक niche market है आप लोग niche market की तरफ आएं आप लोग उस भेड़ चाल में ना जाएं ज 90% लाने की होड में लगे रहेंगे और आप एक ऐसे career को choose कर लेंगे जो शायद आपके लिए ही नहीं तो अगर आपका stock market में interest है या आप stock market की तरफ जान रखते हैं तो आप जरूर इस market में आएं और यहां पर अपना career बनाएं stock market आज भी एक misunderstood market है आप जानके हरान होंगे क केवल 3% लोग जो हैं उन लोगों का DMAT account है हिंदुस्तान के अंदर और US के अंदर जो लोगों का DMAT account है जो लोग investing और trading करते हैं वो उनसे हमारा 60% जो है वो गिंती कम है मतलब US के अंदर कितनी investment है कितने लोग stock market के अंदर है उसके मुकाबले हिंडिया कुछ भी नहीं है तो जबर दस इंपार राइज आना चाहिए इस मार्केट में इस मार्केट में स्किल्ड लोगों की इतनी जुरूत पड़ेगी banks बड़े-बड़े banks multinational banks brokers mutual funds research houses इन सब में आप लोगों की जुरूत है बचे पूछते हैं कि हम stock market course करके सर बनेंगे क्या इतनी opportunities है research analyst बन सकते हैं equity analyst बन सकते हैं fundamental analyst बन सकते हैं टेक्निकल अनलिस्ट बन सकते हैं stock dealers बन सकते हैं arbitrators बन सकते हैं अल्गो ट्रेडिंग में जा सकते हैं आप सोच ही नहीं सकते हैं तो basically आप लोग एक आज का जो मेरा मकसद था वो आप लोगों को बताने का यही था कि आप लोग किसी जो एक पुराने चले आरे करियर्स हैं उनकी तरफ ना भागें और stock market एक अच्छा करियर है आप इसको जरूर चूज कर सकते हैं अगर आपको details हैं तो IFMC में call करके भी हमारे जो counsellors हैं आपको इसके बारे में पूरा बता सकते हैं इसमें IFMC के पास classroom courses भी ह अच्छा है, online platform के ओपर IFMC के stock market के सारे courses हैं आप लोग वो भी देख सकते हैं जिसके अंदर job oriented courses आपको किस तरह से job में जाना है वो भी हैं और इसके इलावा अगर आप investor or trader category के courses देखते हैं तो वो भी online में available हैं तो दोस्तों अब मैं start करूँगा आज का episode तैयारी अगले सब्सक्रा में next week के लिए हम अगर बात करें निफ्टी पहले मैं बात करूँगा कि निफ्टी last week हमने क्या प्रेडिक्ट किया था last week हमने निफ्टी के ऊपर bearish trend दिया था कि निफ्टी bearish रहेगी और साथ में आपको कुछ support और resistance दिये थे तो सबसे पहले हम चार्ट के उप पर जो हमने last time support और resistance दिये थे और पूरे हफ्टे last week निफ्टी ने कैसे perform किया हम पहले उसको देखते हैं और फिर हम बात करेंगे अगले सब्ता में क्या-क्या और events होने हैं लेकिन यह start करने से पहले जो हमारे साथ नए beginners नए users नए viewers नए subscribers हमारे साथ जो जूड़ रहे हैं तो उनको मैं बताना चाहूंगा कि यह episode में basically हम आपको events और data की weightage की मतलब कोई news आई उसकी कितनी weightage है उसकी weightage को हम कैसे stock market के साथ जोड़ेंगे वो बताने की कोशिश करते हैं example के लिए कि अगर एक news positive है और एक news negative है तो ऐसे में हम क्या करेंगे हम market को bullish समझेंगे या bearish समझेंगे तो यह news की weightage के उपर depend करेगा और इस weightage को हमने विस्तार से अपने जो made हमारा जो course है online course हमने उसमें समझाया है और जो लोग भी made को देख रहे हैं या जो made को ले चुक करेंगे लेकिन फिर भी हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि हम आपको जो हमारा यह episode है इसके अंदर आपको next week के लिए जितना असानी से समझाने की कोशिश करें वह हम आपको समझाएं तो last week निफ्टी की बात करूं तो 11,284 के उपर यह इस बार बंद हुआ है हमारा 95 points निफ टीवी की रहेगा और बेरिशी रहा crude oil 3870 बंद हुआ है 10 points गिर के कोई ज्यादा इसमें major फरक नहीं आया और अगर मैं charts की बात करूं यह हमारी निफ्टी के charts हैं यह मैं mark कर देता हूं यह हमारी Friday की candle है यह हमारी Thursday की candle है यह हमारी Wednesday की candle है यह हमारी Tuesday की candle है और यह हमारी Monday की candle ले तो यहां से हमारा market start हुआ last week यह जो मैंने levels कीचे हुए है यह भी मैं यह पर mark कर देता हूं 11,725 का monthly support था और इसके बाद दो resistance थे हमारे 11,628 11,628 और 11,615 यह मैंने last week आप लोगों को levels लिखवाए थे अगर आपको याद हो तो अगर नहीं है तो आपको दानी वीडियो देख सकते हैं अब मंडे को हमारा market यहां open हुआ जो कि हमारे दोनों resistance के नीचे हमारा था और support जो हमारा मतली support था 11,725 का उसके भी नीचे ही था पूरे हफते कि अगर मैं बात करूं तो market नीचे ही रहा क्योंकि कोई भी positive अच्छी news पूरे हफते नहीं आई है news की बात करूं तो मैं आप बहुत सारे लोग में से पूछते हैं सर हम news को कैसे write down करें और कैसे हम उसको excel पे बनाएं तो मैंने ये made में बताया है लेकिन मैं फिर भी यहां आज आपको एक excel दिखाने जा रहा हूं जिसमें आप daily basis पे macro news मैं फिर से repeat कर रहा हूं दोस्तों macro news आपको micro news में नहीं जाना बहुत detail में नहीं जाना micro मतलब बहुत detail और macro मतलब उपर उपर की तो आप लोग मुझे पता है कि कोई engineering background से कोई कोई doctors होंगे कोई आप forces में होंगे कोई आप business man होंगे तो हो सकता है आपके पास micro level की जानकारियां या micro level के data को समझने का आपके पास वो ना हो लेकिन आप macro level पे बिलकुल समझ सकते हैं और हम इस series के अंदर macro की ही बात करेंगे जो आपको बिलकुल असानी से समझ में आता ह मैं आपको एक excel दिखाने जा रहा हूं जो मैं maintain करता हूं वो मैं आपको यहां पर दिखाता हूं ये excel basically मैं आपको दिखा रहा हूं केवल समझाने के लिए कि आपको किस तरह से news को अपने पास write down करना है और ये सुबह का केवल 5 minute का का काम होता है जब आप newspaper खोलते हैं तो front page के ओपर जो बड़ी बड़ी macro news होती है मैं उनको load करता हूं इसके इलवा और कुछ नहीं करता हूं example के लिए मैंने ये बना रखा है अगर आपको दिख रहा हो मैंने यहां पर बना रखा है short term negative short term अगर आपको नहीं नजर आ रहा है आप सिंता ना करें मैं भू से बोल रहा है short term positive ऐसी news जो short term में positive effect पैदा करती है इसके इलावा ऐसी news जो mid term में negative effect पैदा करती है इसके बाद mid term में negative जो news effect पैदा करती है इसके बाद long term में long term में negative news कौन कौनसी होती है या long term negative और long term positive ये long term negative और long term positive तो इस तरह से मैंने एक excel maintain करी है जिसके अंदर मैं short term negative, short term positive, mid term positive, mid term negative, long term negative, long term positive केवल 6 columns बनाता हूँ और जो भी news आती है उसको अपने हिसाब से मुझे किसी से पूछने की जरूरत नहीं है आप खुद analyze करेंगे एक दो बार गलती होगी लेकिन जब आप इस तरह के बनाएंगे एक महीना दो महीना तो आपको अपने आप पता लग जाएगा कि मुझे कौनसी news कहां डालनी है लेकिन अगर आप तब भी इसको detail में समझना चाहें तो आप made online course में देख सकते हैं खैर मैं इसको अब मैं आपको इनके news की एक एक बता देता हूं ताकि आपको थोड़ा सा idea लग जाए मान लेजिए मैं एक बार आपको बताता हूं कौन कौन सी news में कैसे मान कर रहे हैं मान लो यह एक news यह मैंने date भी डालता हूं अगर आपने 15 जुलाई को मेरे पास कौन कौन सी news आ रहे हैं 17 जुलाई को क्या आ रहा है 18 जुलाई को क्या आ रहा है तो वह excel में आप आज की जैसे date है आज की date है 27-28 जुलाई तो 28 जुलाई का newspaper उठाएंगे उसके अंदर जो भी negative short term या positive है उसको आप इस excel पर mark करेंगे example के लिए मैं ले लेता हूं जैसे मैंने mark करके Morgan downgrade poor outlook on stocks Morgan का एक news आया था यह कौन सी date थी अप्रॉक्सिमेटली 15 जुलाई के आसपास कि Morgan ने stocks के ओपर एक poor outlook दिया था तो मैंने उसको short term negative जैसी बड़ी organization जब इस तरह का कोई comment देती है तो short term के लिए एक negative वह बनता है लेकिन आगे जाके यही चीज लॉंग term में convert होती है तो शुरू में यह हमारा short term negative बना उसके बाद short term positive में US, China, उसके बाद, अगर मैं देखू, mid term positive, RBI access cap to government यह पीछे बहुत news चली थी कि access जो RBI का access पैसा वो government के पास आए लेकिन उसके उपर RBI ने cap लगा दिया बाद में तो थोड़ा सा negative हो गया शुरू में वह हमारा mid term positive था तो इस तरह से आप लोग चार्ट के उपर Excel के उपर इसको बना के news की weightage को निकाल सकते हैं मैं वापिस जाता हूँ अपने topic पर नी तो यह video बहुत लंबा हो जाएगा तो हम सबसे पहले बात करेंगे कि last week में क्या-क्या news आई हम उनको एक बार mark करने की कोशिश करते हैं और गाइडलाइन फॉर बांकिंग गवर्नेंस स्ट्रिक्ट रिफॉर्म्स आर बिया इने स्ट्रिक्ट रिफॉर्म्स करें हैं बैंक्स के लिए जो थोड़ा सा नेगिटिव हो जाता है आगे long term के लिए यह news बहुत अच्छी है क्योंकि मैंने आपको एक episode में अपने बताय तो वह जब सियमेंट लगता है तो इमीडियेटली शौट टर्म के लिए वह नेगिटिव होता है क्योंकि गजने लेकिन अच्छा होता है तो शौट टर्म में मैंने इसको नेगिटिव लिखा companies के weak results आ रहे थे वो मैंने यहाँ पर negative लिखे weak jobs के data आ रहे थे वो मैंने उसको negative में लिखा Tata Motor के को heavy losses आए वो मैंने negative में लिखा sovereign bonds dropping India sovereign bond लिखे आ रहे थे हम लोग लेकिन वो last में एक news आई कि हम शायर उसको drop कर सकते हैं तो ये भी एक हमारा negative हमारा बना ये मैंने अभी तक बात करें domestic मैंने domestic और global दोनों अलग अलग दिखा है तो अगर मैं बात करूँ domestic के उपर मेरी एक दो तीन चार पांच मैंने negative news मात करी इसके बाद अगर मैं global की बात करूँ तो global में अगर मैं अभी मैं केवल दोस्तों negative news की बात कर रहा हूँ तो negative में global में क्या था इरान और US का tension हम सब को पता है oil tanker के चकर में उनका tension और बड़ा है ये एक negative news globally इसके इलावा US fed could be less aggressive in rate cut पहले ये हो रहा था कि US जो fed है वो rate cut में rate cut अच्छा कर सकती है लेकिन last एक दो दिन से ये news market में है कि शायद वो rate cut तो करेगा लेकिन बहुत aggressively नहीं करेगा तो ये एक negative globally हमको देखने को मिला sentiment उसके बाद अगर मैं positive की बात करता हूँ तो positive में आप ये note करें जल्दी जल्दी से ये देखिए positive में reliance industries के अच्छे results आए HDFC के अच्छे results आए good results by PSU banks Punjab National Bank के बहुत अच्छे results आए है 10 billion global bond sale global bond sale के लिए हमारा 10 billion का वो है ये भी एक positive में है Indigo, DHFL और Yes Bank ये तीन का main problem चल रहा था तीन corporates का problem चल रहा था ये cool down हुआ है ये शायद इनको कुछ relief मिले है लास्ट के कुछ दो दिनों में अगर आपने अकबार दो दिन के उठा के पहले पढ़ेंगे तो ये तीनों news आपको अकबार के front page पे मिलेंगी lending NBFC में get get paste हमारे RBI गवर्नर ने बोला कि जो NBFC है उनको lending का जो है वो कुछ बढ़ाया जाएगा और शायर उसमें पेस आएगा तो liquidity की problem यहां resolve होती हुई दिखेगी monsoon जो है वो above average mark किया गया अगर मैं देखूं यह ज़्यादा तर जितनी भी news है positive वाली यह ज़्यादा तर सारी की सारी Thursday night और Friday आई है अब यह मैं इसलिए बता रहा हूं कि जब हम वेटेज कालकूलेट करते हैं क्योंकि हमारे पास यहां इतना टाइम नहीं होगा कि मैं कैसे आपको वेटेज कालकूलेट करके दिखाऊंगा तो अर्बिंद मोधी पैनल ने जो सजेस्ट किया 15% corporate tax के उपर उन्होंने बोला इसके इलावा दास asked PSV to lower interest rates जो हमारे गवंदर हैं उन्होंने बोला PSV को कि आप लोग अपने interest rate कम करें ताकि उससे थोड़ी सी क्योंकि liquidity में कोई कमी नहीं है उनके इसाब से तो आप लोग rate of interest में cut करें उसके इलावा मारूती के जो results हैं वो खराब आए हैं लेकिन जो expected थे उतने नहीं आए तो ये भी एक positive है तो अगर मैं बात करूं last Thursday और Friday में कुछ news अच्छी आई हैं और अगर मैं बात करूं positive में global पे तो solid earnings by US companies, US companies की जो earnings है corporate results बहुत अच्छी आ रहे हैं त तो ये अभी तक मैंने positive की बात करी तो दोस्तों जब मैं बात कर रहा हूं तो आपको इस समझ में आ गया होगा कि अगर मैं आप compare करता हूं यहां थोड़ा सा भी यह देखिए करीब 1,2,3,4,5,6,7 मेरे पास negative news हैं और अगर मैं positive की बात करूं तो मेरे पास 1,2,3,4,5,6,7 तो दोस्तों अगर और यह जादा तर जितनी भी positive news हैं यह हमारी सारी Thursday night के बाद आनी शुरू होई थी ठीक है और अभी आज सड़े है आज कोई major news नहीं है Monday भी अगर positive news रहती है या okay रहता है तो शायद market जो इतना गिरा है यहां से एक bounce back ले सकता है लेकिन मैं यह नहीं कह कर रहा हूं कि market में यहां से तेजी आ जाएगी मैं bounce back की बात करता हूं मैं आपको इसको index पर दिखाता हूं sorry charge पर दिखाता हूं आपको यह हमारा chart है यह हमने discuss किया था undoubtedly पूरे wake market गिरी है लेकिन अगर आप देखें जो last हमारा जो Friday की candle है यह हमारी green candle बंद हुई है लेकिन यह previous day की जो candle है उसके open को cross नहीं कर पाई approximately वहीं घोंग रही है अगर मैं exactly बात करूँ तो previous day का जो था 11,290 का जो level है उसको cross करके बंद करती तो better रहता है लेकिन यह cross हुआ 11,284 तो दोस्तों अगर 11,290 के ऊपर index रहता है Monday को तो शायद एक bounce back देखने को मिल सकता है और इस हफ़ते अगर मैं predict करता हूँ market को market 11,200 या even 11,100 से लेके 11,400 की range market में रहनी चाहिए overall जो market का trend है वो downward है bearish trend है और cable अगर मैं यहाँ बात करूँ कि आखरी Thursday से हमको कुछ better मैंने यह लिखा है start getting some good signals yet on confirmed, yet not confirmed कुछ अच्छे signals हमको Thursday के बाद देखने को मिले है लेकिन अभी वो confirmed नहीं है जब तक कि market अपने levels को नहीं cross करता ठीक है तो अगर आप लोग selling in reds पे करें तो atleast selling ना करें लेकिन आपको bind नहीं करनी है अगर आप selling करें तो उपर जब market कहीं resistance ले तो हमें resistance के पास को selling करनी है अब आप note करें अगले अपते निफ्टी की levels निफ्टी monthly level जो निफ्टी का है monthly level 11,843 मैं यहां पर लिख देता हूँ आपको अगर नहीं नज़र आ रहा तो इसलिए मैंने बड़ा बड़ा यहां लिख दिया 11,843 दूसरा level है 11,393 और first level है 11,291 जो मैंने आपको अभी बोला अगर 11,291 के उपर market कहीं रूपता है तो एक bounce back आ सकता है आप लोग जबरदस्ती इस lower levels पर selling करके ना फसें अगर आपको overall मैं अगर फिर भी बोल रहा हूँ कि market bearish trend में है अगले हफते के लिए range रहेगी 11,100 से लेके 11,400 उपर के level पर sell करें जहां पर resistance market में देखने को मिले अगर 291 पर resistance देखने को मिल जाए तो sell कर सकते हैं 393 पर resistance मिले तो sell करें और जबरदस्ती अगर market नीचे कहीं जा रही है और इसी rates के around रहता है तो आपको अभी sell करने की जूरत नहीं है क्योंकि market की जो news आ रही है अगर मै बात करूँ technically market down है news पहले आती है technicals बाद में बनते हैं यही आपको made सिखाता है made क्या कहता है कि जब एक demand and supply create होती है वो news से होती है तो news आनी शुरू हो गई है तो अब demand अगर positive news आनी शुरू हो गई है तो technically market week है technical analysis या UDTS के हिसाप से market week है monthly weekly daily week है लेकिन made क्या कहता है कि अगर अच्छी news अच्छी data आते हैं आप उनको सही ढग से पढ़ते हैं तो आप full level से पहले market में एंटर कर सकते हैं तो इसलिए जो मैंने अभी तक note किया पिछले दो दिन के में market में एक bounce back बनने की तैयारी हो सकती है बशरते Monday तक कोई बड़ी विज़ारों को आपके साथ शेयर करता हूं तो मन के एक सारी चीज़ें निकल जाती है कि मैंने चलो कुछ लोगों को कुछ दोस्तों के साथ यह चीज डिसकस करी जो मेरा अपना experience है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं इस episode में तो thank you so much, thank you करता हूं